नमस्कार मैं हूँ दिब्यांसू सेखर आप देख रहे हैं बिहारी न्यूज दोस्तों मास्टर ब्लास्टर सचिन तंदूलकर चलद ही बिहार आने वाले हैं ना ही क्रिकेट के सिलसले में और ना ही किसी चीज का प्रमोशन करने बलकि सचिन अपने सबसे बड़े फैन के बुलाने पर बिहार आ रहे हैं सदी के सबसे बड़े क्रिकेटर सचिन तंदूलकर के सबसे बड़े फैन सुधीर कुमार ने ETV भारत न्यूज चैनल से खास बातचीत में इस बात की जानकारी दी दोस्तों सचिन के इस जवरा फैन को आप भले ही नाम से ना पहचानते हों मगर आपने इनको इंडिया के मैच के दोरान इस्टेडियम में जरूर देखा होगा पुरे सरीर और चेहरे पर तिरंगा बनाए सीने पर तंदूलकर का नाम और उनका नमबर और भारत का बड़ा सा जंडा हाथ में लिए या सचिन तंदूलकर का सबसे बड़ा फैन है इनका नाम है सुधीर कुमार गौतम और ये हैं बिहार के मुझपरपूर के रहने वाले 2007 से सुधीर ने भारती टीम का एक भी मैच नहीं छोड़ा है चाहे मैच भारत में हो या फिर भारत के बाहर ये हर जगा पहुंचते हैं और अपने खास रूप में टीम इंडिया का सपोर्ट करते दिखाई देते हैं सुधीर की उम्र तब 6 साल की थी जब वो इंडियन क्रिकेट और सचिन तंदूलकर के फैन बन गए क्रिकेट की ऐसी दिवानगी थी कि 14 साल की उम्र में पढ़ाई भी छोड़ दी उन्होंने एक मिल्क कमपनी में काम भी किया और टीचर की ट्रेनिंग भी ली मगर क्रिकेट देखने और टीम इंडिया को सपोर्ट करने की ऐसी चाह थी कि उसके आगे कुछ भी नहीं यही कारण था कि सुधीर ने साधी तक नहीं की सुधीर के रवये से उनके माता पिता काफी दुखी थे मगर सुधीर ने तो ठान लिया था कि वह अपना पूरा जीवन टीम इंडिया को सपोर्ट करते रहेंगे चाहे इसके लिए कुछ भी करना पड़े भारत का मैच न देखना उनके लिए मरने के बराबर होता था एक बार तो सुधीर ने आतन दा की धमकी दे डाली थी जब उनको लगा कि वो भारती टीम द्वारा खेले जा रहे मैच को नहीं देख पाएंगे आईए अब आपको बताते हैं सुधीर के जिंदगी से जुड़े कुछ दिल्चस्प किस्सों के बारे में 2015 में बांगलादेश की मीरपूर में भारत बांगलादेश सिरीश खेली जा रहे थी तब सुधीर वहाँ भी भारती टीम को सपोर्ट करने पहुँचे थे स्टीटियम में बैठे कुछ कटर बांगलादेशी फैंस ने सुधीर को काफी परेशान किया यहां तक की उनके जान पर बनाई तब बांगलादेश पुलिस द्वारा उनको रेस्क्यू किया गया था एक बार एक सीनियर पुलिस ओफिसर ने सुधीर से माफी मांगी थी यह 2010 की बात है कानपूर में एक बार प्रैक्टिस सेशन के दोरान सुधीर सचीन से हाथ मिलाने के लिए आगे बढ़े तबी एक सीनियर पुलिस ओफिसर ने सुधीर को हटा दिया इतना ही नहीं उन्हें हिराजत में भी ले लिया तब सचिन ने खुद मामले में हस्तक्षेप कर सुधीर को छुड़ाया था पुलिस वाले को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने खुद आकर सुधीर से इस घटना के लिए माफी मागी इस घटना के बाद BCCI ने तै किया कि सुधीर के लिए वा खुद हर मैच में स्पांसर करेंगे 2011 में जब वानखेड़े स्टेडियम में भारती टीम वर्ल्ड कप जीती थी सुधीर स्टेंड्स में फैंस के बीच बैठे हुए थे तब ड्रेसिंग रूम से खुद तेंडूलकर ने सुधीर को आने के लिए इसारा किया जब सुधीर पहुँचे तो तेंडूलकर ने जहीर खान से वर्ल्ड कप ट्रॉफी लाने को कहा फिर सचिन ने वो ट्रॉफी सुधीर के हाथ में देकर जश्न मनाया इस दोरान सुधीर ने भी सचिन के साथ फोटो घिचवाए सुधीर भी वर्ल्ड कप ट्रॉफी हाथ में उठा कर इंडिया इंडिया के नारे लगाने लगे फिल्मेकर सुस्रत जैन द्वारा बनाई गई डॉक्यमेंटरी फिल्म Beyond All Boundaries में सुधीर कुमार के निजी जीवन का विस्तार से दिखाया गया है अब सुधीर कुमार ने तै किया है कि वो अपने सहर मुझपरपूर में सचिन तंदूलकर का एक मंदिर बनवाएंगे इस मंदिर का उद्गाटन करने के लिए सुधीर अपने भगवान सचिन तंदूलकर को बिहार गुलाएंगे सुधीर मंदिर निर्मान को लेकर इसकी रूप रेखा तयार करने में जुट गये हैं इटीवी बिहार से खास बाचीत में सुधीर कुमार ने कहा कि जब अमिताब बच्चन और रजनीकांत के मंदिर बन सकते हैं तो सचिन तंदूलकर के मंदिर का निर्मान क्यों नहीं हो सकता उन्होंने कहा मैंने मुझा परपूर में सदी के सबसे बड़े क्रिकेटर सचिन तंदूलकर का एक भवे मंदिर बनाने का संकल्प लिया है जो जल्द ही पूरा होगा इसको लेकर कई लोगों से सकारात्मक बाचीत भी हो रही है मंदिर ये भी चाहते हैं कि इस मंदिर का उद्गाटर करने के लिए सचिन खुद आएं सदिर की हार्दिक इच्छा है कि क्रिकेट के भगवान सचिन तंदूलकर बिहार की धर्ती पर कदम रखें उन्होंने कहा इस पल का बिहार के क्रिकेट ट्रेमी वर्सों से इंतिजार कर रहे हैं मंदिर निर्मान के लिए सुधीर पैसे के इंतिजाम में लग गये हैं और जैसे ही पैसों का इंतिजाम हो जाएगा वैसे ही मंदिर निर्मान का कारज शुरू करवा देंगे फिलाल करोना संक्रमन की वज़े से सुधीर इंदिनों क्रिकेट के मैच में टीम इंडिया का मनवल बढ़ानी के लिए देश से बाहर नहीं जा पा रहे हैं ऐसे में इंदिनों वो अपने परिवार और मित्रों के साथ मुझा परपुर में समय बिता रहे हैं तो ऐसे हैं सुधीर कुमार हमें पुरा विश्वास है कि सुधीर का ये संकल पूरा होगा और उम्मीद है सचीन को हम जल्द ही बिहार में देखेंगे अभी के लिए इतना ही क्रिकेट से जुड़ी खबरों के साथ हम फिर मिलेंगे देखते रहे हैं आपका अपना पिहारी न्यूज दन्यवाद